दोस्तों गर आपको भी आईपिल 2022 का फाइनल मुकाबला अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक जिरूर किजगा दोस्तों आपको बताएंगे इस रोमांचक मुकाबले की पूरी हाइलाइट वीडियो ऐसे हार्दिक पांडिय की जादूगरी कपतानी से राजिस्तान चारों खाने चित्त हो गया बताएंगे मैज के पूरी खाबर लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है क्या रोहित के बाद टीम इंडिय के T20 की कपतान हार्दिक पांडियो को बनाना चाहिए या नहीं संजो सामसंग ने जीती और फाइनल में दबाओ कम करने के लिए खुद पहले बलेबाजी करने का फैसला किया ऐसे में पहले बलेबाजी करती हुए राजिस्तान को गुजराती कप्तान हार्दिक पान्या ने बड़ी चुनौती दी ओपनिंग करने आये जोस बटलर और इससफी जैसवाल ने आज सुरुवाज से अटैक करने की कोशिश नहीं की लेकिन फिर भी चार ओवर में 31 रन की अच्छी सुरुवाज दिलाई जैसवाल ने अपना हाथ खोलना सुरू ही किया था लेकिन बड़ी पारी खेल पाते कि यस दयाल ने उन्हें 22 रनों पर चलता कर दिया दोस्तो पावर प्ले में पहला विकेट खोने के बाद कपतान संजू और जोस बटलर ने समल कर बलेवाज जी की और 29 रनों की साज़ेदारी करके स्कोर को 8 ओवर में 60 रनों तक ले कर गए लेकिन फिर जैसे ही दोनों बलेवाज इस साज़ेदारी को तेजी से आगे बढ़ाना चाहा तो सामने खुद कपतान हार्दिक पांडिया आ गए उन्होंने विरोधी कपतान संजु सैमसंग को कैच आउट करवा कर खुद इस साज़ेदारी को तोड़ दिया सैमसंग आज फिर टीम के लिए बड़ी पारी नहीं खेल पाए दोस्तो संजु के आउट होने के बाद राजिस्तान की पारी लड़ खड़ा गई संजु के बाद उन्होंने राजिस्तान की रीट की हटी जोस बड़लर को भी विकेट के पीछे कैच आउट करवा कर राजिस्तान के खेमे में खलवली मचा दिया दोस्तो पांडिया ने राजिस्तान के बड़े बलेवाजों को आउट करने का जिम्मा खुद अपने कंधो पर ले लिया था संज्यू और बटलर को पविलियन भेजने के बाद उन्होंने राजिस्तान की एक और बड़े उम्मीद सिम्रोन हैटमायर को भी अपने जाल में फसा कर मैच को पुरी तरह से अपने मुठी में ही कर लिया दोस्तो पांडिया ने गेंबाजी करते हुए राजिस्तान की तीन बड़े विकेट लिये और संज्यू सैम्सन के टॉस जितकर पहले बले बाजी करने के फैसले को गलत साबित कर दिया दोस्तो आपको बता दे हार्दिक ने राजिस्तान के बड़े बले वाज़ों को रन बनाने का मौका ही नहीं दिया आपकी जानकारी के लिए बता दें जोस बटलेर को 49 रनों पर पविलियन भेजा तो संजु सैमसन की पारी 14 रनों पर ही रोग दिया वही हैट मैर को हिट करने का मौका ही नहीं दिया उनकी पारी को 11 रनों पर रोग कर राजिस्तान को बड़ा स्कूर खड़ा करने का मौका ही नहीं दिया राजिस्तान ने जैसे तैसे करकी 20 ओवर में 9 विकेट के नुक्षान पर 130 रन बनाने में काम्याब हो पाई दोस्तो 130 रन 120 गेंदों में बनाना गुजरात के लिए कोई बड़ी चुनौती नहीं थी हलिकि फाइनल मैच का दबाओं में 130 रन भी बहुत था और राजिस्थान भी असानी से हार मानने को तयार नहीं थी उन्होंने भी शांदर गेंबाजी करी और पाउर प्ले को गुजरात के नाम नहीं बल्कि अपने नाम किया दोस्तो आपको बता दे पाउर प्ले में गुजरात ने सिर्फ 31 रन बनाए और इस 31 रनों को बनाने में दो बड़े विकेट रिदिमान शाहा और मैथ्यू बेट का विकेट गुजरात को गवाना पड़ा दोस्तो पाउर प्ले के बाद भी राजिस्थान ने मैच में पकड़ बनाये रखा कप्तान हार्दिक और शुबन गिल को आसानी से रन बनाने नहीं दिया आपको बता दे गुजरात ने पहले 10 ओवर में सिर्फ 14 रन ही बनाये थे जिससे एक समय के लिए लगा ये मैच फस गया है लेकि दोस्तो पांडिया और गिल के भी तारिफ करनी होगी जिन्होंने तीजी से रन बनाने को नहीं देखा बलकि एक साज़दारी मनाई और विकेट को गिरने नहीं दिया और उनकी इसी रनीती के आगे राजिस्तान मात खा गई दोनों बल्ले बाजोंने सूजबुज के साथ तीसरे विकेट के लिए तिर्शट रनों की साज़दारी करके मैच को जीत के नज़दीक लेकर आए हलेकि दोरान पांडिया 30 गेंदों में 34 रन बना कर चेहर की गेंद पर कैच आउट हो गया लेकिन गिल लड़ते रहे और मिलर के साथ मिलकर गुजरात को एक इतिहासिक जीत दिला ही दी दोस्तों ये मैच हार्दिक पांडिया की शांदर कप्तानी के साथ गेंदबाजी और बलेबाजी में दमदार प्रदर्शन की बदॉलत गुजरात ने फाइनल मैच जीत कर पहली हीट सीजन में ट्रॉफी को अपने नाम करके इतिहास रजदिया